हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rupam beauty parlour में। तो चलिए आज हम आप लोग के साथ एक अच्छी सी कटिंग शेयर करने वाले हैं और ये छोटी सी बच्ची है, इसकी कटिंग होने वाली है। और ये जो है, इसके हम पहले जो है मशरूम कट कट किए हुए थे, पर इनकी मम्मी का अब कहना है कि बाल थोड़े हम लॉन्ग किए हैं, तो इस तरीके से शेप दीजिएगा कि बाल हमारे जो है ब्लेंड कट में दिखें। तो बाल भी देखिए छोटे ही हैं, बहुत बड़े अभी नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी हमें इसमें इस तरीके से शेप देना है कि ये जो है ब्लेंड में इसका लुक दिखे। तो चलिए वीडियो को पूरा देखते हैं कि किस तरीके से हमें कटिंग करनी है। तो सब देखिए इस टाइम जो है बहुत ठंडी है, तो इसलिए हम इस बच्ची का बाल गीला नहीं कर रहे हैं। वैसे अगर आप बिगनर हैं और इस कट को कर रही हैं तो बाल को गीला करके ही कट करें। तो सबसे पहले देखिए हम जो है बाल को अच्छे से सुलझा लिए हैं और बीच से दो भाग में डिवाइड कर दिए हैं। और इस तरीके से जो हमारे बाल मतलब एक्स्ट्रा हैं बस उसी को हम कट करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें कट नहीं देना है, क्योंकि इसका हमें जो लुक है, जो शेप है, उसको हमें थोड़ा सा चेंज करना है। पहले इसकी कटिंग मशरूम हुई थी तो इसलिए बाल थोड़े से छोटे बड़े दिख रहे हैं, तो हमें उस तरीके से कट देना है कि ब्लंट में लुक दिखे। तो इस तरीके से देखिए हमने बालों को गीला नहीं किया है ठंड की वजह से, और फिर हम अच्छे से सुलझा लिए हैं। और इस तरीके से जब इधर हम साइड से कट देंगे तो दूसरी तरफ हल्का सा झुका देंगे और जो हमारे बाल एक्स्ट्रा होंगे वो खुद बाहर आ जाएंगे। तो हमें केवल शेप देना है। तो इस तरीके से देखिए हम कट दे रहे हैं, थोड़े थोड़े बालों को बिल्कुल कट करना है, बहुत ज़्यादा कट नहीं देना है, क्योंकि इसका शेप हमें थोड़ा सा चेंज करना जो हमने आपको बता दिया है। और फिर अच्छ-, बालों को हमेशा मतलब अच्छे से कॉम करिए, क्योंकि बाल देखिए गीले भी नहीं किए हैं, तो इसलिए मतलब कटिंग हमारी ताकि एकदम परफेक्ट अच्छी आए, तो हमें बार बार कॉम को करना है। और बाल हमारे एकदम अच्छे से सुलझे होंगे तभी हमारी कटिंग जो है अच्छे से होगी। तो इस तरीके से थोड़े थोड़े बालों को अपने फिंगर में लेते हुए हम कट करेंगे। और जैसे कान के पास जब हम आएंगे तो यहाँ पे भी हम फिंगर रख लेंगे या कॉम को रख लेंगे, जिससे कि छोटी बच्ची है तो उसे चोट ना लगे, उसे मतलब कट ना लगे, सीजर से थोड़ा सा मतलब कटने का डर ना रहे। तो इस तरीके से हम अपने फिंगर में फंसा के कट करेंगे, या अगर कान के पास आ रहे हैं तो कान के पास हम अंदर से कॉम को भी लगा लेंगे, जिससे कि कान सेफ रहे। तो इस तरीके से देखिए हम थोड़े थोड़े ही बाल लेके कट दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा कट नहीं कर रहे हैं। और एकदम अच्छे से हमें बार बार बालों को सुलझा लेना है, हमारी कटिंग तभी अच्छे से आएगी।
तो जैसे देखिए यहाँ कान के पास हम आएंगे, इस तरीके से कॉम को भी फंसा लेंगे, कॉम मतलब कान को दबा देंगे और या अपने फिंगर से भी दबा के इस तरीके से cutting देंगे। और क्योंकि छोटी बच्ची है और बच्चे अक्सर उनकी जो cutting, उनकी जब cutting होती है तो बच्चे सिर बहुत हिलाते रहते हैं, तो हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, कट का भी ध्यान देना है और उनके सिर के ऊपर ये ध्यान देना है। अगर सिर बहुत ज़्यादा हिल रहा है और जो हमारा नेक एरिया उसे मतलब ऊंचा नीचे इधर उधर घुमा रही है, अगर जो जिसकी cutting होती है, जो बच्ची होती है, छोटा बच्चा होता है, तो उससे भी हमारी cutting सही से नहीं आती है। तो हमें उस सब पे ध्यान देना रहता है। सिर को हमें बार बार ठीक करना पड़ता है और बार बार हमें कॉम करना पड़ता है। तो इस तरीके से देखिए बहुत थोड़े थोड़े से हम cutting किए हैं और शेप में एकदम करते हुए ले जा रहे हैं पीछे और बार बार कॉम को कर रहे हैं। तो बार बार आपको कॉम करना है ताकि बाल हमारे अच्छे से सुलझे हुए रहें और जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मतलब शेप से बाहर दिख रहा है बस हमें उतने ही बाल को कट करके निकालना है। तो इस तरीके से जैसे अगर आपके पास मशरूम कट का बच्चा आया है, उसे पहले उसका जो है मशरूम कट हुआ है, फिर उसे चेंज करना है, तो इस तरीके से आप लुक चेंज कर सकती हैं। और वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे कि भी आपको समझ में आए कि cutting किस तरीके से हुई है। फाइनल लुक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि cutting आपको कैसी लगी और अगली वीडियो आपको कौन सी चाहिए या cutting कौन सी चाहिए। तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि आप लोग के साथ उसी वीडियो को शेयर करें। और जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और जो लोग अभी हमारे चैनल को देख रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और इस तरीके से आप लोग थोड़ा सपोर्ट करिए। और इस तरीके से देखिए बात करते करते जो है हमारी cutting आधी हो चुकी है। और फिर हम पीछे के तरफ आए हैं और पीछे के तरफ भी हम जब आएंगे तो सिर को आगे की तरफ थोड़ा सा झुका देंगे और अच्छे से कॉम करेंगे और जो हमारे एक्स्ट्रा बाल शेप से बाहर दिखेगा उसी को हम कट करके निकालेंगे। तो इस तरीके से देखिए गोलाई को देते हुए पूरे बाल को कट कर देना है। और सिर पे हमें बहुत ध्यान देना है। अगर सिर अगर बच्चा बहुत ज़्यादा हिला रहा है तो उससे हमारी cutting ख़राब हो जाती है, सही से शेप नहीं आता है, तो इसलिए आपको उसके ऊपर बहुत ध्यान देना है।
और इस तरीके से गोलाई देते हुए पूरे बालों को हम कट कर देंगे। इसी तरीके से कट करना है और कॉम करते रहेंगे तो जो बाल एक्स्ट्रा होगा वो खुद बाहर आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बस थोड़ा सा एक दो बार प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। कोई भी काम होता है तो प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। जितना हम काम करेंगे हमारा हाथ उतना अच्छा होगा, हमारा काम भी उतना अच्छा होगा। और यही कोशिश करें कि हम अच्छे से अच्छा काम करके दें, जिससे कि हमारी जो कस्टमर है वो खुश हो के हमारे यहाँ से जाएं। तो हमारी तो यही कोशिश होती है और हम करते भी हैं इस तरीके से कि हम अपने यहाँ से खुश करके ही भेजते हैं। और जो भी काम करिए जब तक एकदम अच्छे से परफेक्ट ना दिखे तब तक आप उसे अच्छे से मतलब ध्यान दे के काम करिए, जिससे कि आपका जो जो काम कर रहे हैं उसमें अच्छे से उनको दिखे, चाहे जो भी काम parlour का कर रही हैं तो कस्टमर को भी लगे कि हाँ हमारे ऊपर काम हुआ है, अच्छे से हुआ है। तो इस सब का थोड़ा ध्यान देना पड़ता है parlour में, क्योंकि काम तो देखिए हम करते हैं parlour में, लेकिन काम हम करते हैं पर करते हैं कस्टमर के मन से करते हैं, उनको क्या चाहिए वो किस हिसाब से चाहिए तो उनके हिसाब से हमें करना रहता है। अब जैसे देखिए अभी इनकी मम्मी बोली थी कि इस तरीके से कर दीजिएगा जिससे थोड़ा सा लुक चेंज हो जाए और ब्लेंड का लुक आए। तो देखिए उसी तरीके से ये हम कट कर रहे हैं कि मतलब जो उन्होंने कहा है तो वही मतलब पूरी हमारी कोशिश यही है कि जो उन्होंने कहा है एकदम वैसे ही हम कट दें। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा, कोशिश भी हमारी जो हम किए थे वो पूरी हुई है। और आप लोग भी बताइएगा कि cutting आपको कैसी लगी। और फिर फिर इस तरीके से जो है हम सामने के बाल सामने ले आएंगे और पीछे के पीछे पूरा गोलाई देते हुए हमें बाल को फैला लेना है। और सामने देखिए बहुत ज़्यादा ऊंचा नीचा नहीं दिख रहा है, तो ये फिर भी हम लास्ट में हमें cutting करने के बाद चेक करना रहता ही है कि हमारी cutting परफेक्ट हुई है कि नहीं हुई है। तो अगर आप इस तरीके से डायरेक्ट कट कर सकती हैं scissor फे, मतलब फेस के सामने रख के तो करिए, नहीं तो फिर आपको इस तरीके से फिंगर में फंसा लेना है और जो थोड़े थोड़े एक्स्ट्रा बाल दिख रहे हैं उसको कट करके निकाल देना है। अगर डायरेक्ट कर सकती हैं तो करिए, अगर आपको डर है कि नहीं scissor लग सकता है तो उस तरीके तो आप उस तरीके से न करें, फिर अपने फिंगर में फंसा के करिए। और जो लोग परफेक्ट होते हैं तो वो तो काम कर लेते हैं, उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं होती है। लेकिन जो लोग बिगनर होते हैं थोड़ी दिक्कत आती है, प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है और कोई बात नहीं है। और इस तरीके से देखिए हमारी पूरी cutting हो चुकी है। और फिर अभी हम अच्छे से पूरा चारों तरफ से देखेंगे कि कहीं से हमारी cutting ऊंची नीची नहीं है, बाल छोटे नहीं हैं, शेप से बाहर तो नहीं है। तो ये सब चीज़ों का हमें ध्यान देना पड़ता है।
और cutting होने के बाद ज़रूर दो से तीन बार चेक करें। तो इस तरीके से देखिए cutting हो चुकी है, फिर भी हम इसको चेक कर रहे हैं। और जो जैसे देखिए हमने बताया आपको कि इनका पहले मशरूम कट हुआ था, तो ऊपर के बाल अभी भी पूरा अच्छे से नीचे नहीं आए हैं, तो जो ऊपर के बाल हैं वो ऊपर ऊपर दिख रहे हैं, तो हमें उसे शेप में मिक्स करना है। तो इस तरीके से हम कॉम में फंसाते हुए उसको मिक्स करेंगे और हमें ज़्यादा कट नहीं देना, बस इस तरह हमें कॉम कर लेना है। जब हमें एक्स्ट्रा दिखे तो हमें उसे कट करके निकालना है। पर ये मशरूम कट था तो इसलिए ऊपर ऊपर वाले जो बाल थे वो ऊपर ऊपर से दिख रहे थे, तो हमें फिर उसे मिक्स करते हुए शेप में मिलाना है। तो इस तरीके से देखिए आप कॉम करिए और चेक करिए, जहाँ आपको उस तरीके से दिखे तो कॉम में फंसा फंसा के आप उसे बाल को कट कर सकती हैं या अपने फिंगर से भी कर सकती हैं, पर कॉम से करेंगी तो थोड़ा और अच्छा लुक आएगा और अच्छे से कट हो जाएगी। इस तरीके देखिए फंसाना है और इस तरीके से जो ऊपर ऊपर से उभरे उभरे से दिख रहे हैं बस उसी को हमें निकालना है। और प्लीज़ आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो आप सब लोग देखती हैं पर लाइक नहीं आता, जितना वीडियो देखते हैं उतना लाइक नहीं आता है, तो प्लीज़ लाइक भी किया करिए, उसमें कुछ लगता नहीं है और आप लोगों को फ्री में सीखने को मिलता है। और आप लोग प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताइए अगली वीडियो आपको कौन सी cutting चाहिए और या कौन सी वीडियो चाहिए, तो हम आप लोग के सामने उस वीडियो को ले आएंगे, आप लोग के साथ शेयर करेंगे। और cutting ज़रूर बताइएगा कि आप लोग को cutting कैसी लगी, क्योंकि देखिए आप लोग कमेंट करते हैं और लाइक करते हैं तो थोड़ी सी मोटिवेशन मिलता है, तो उससे और अच्छा काम करने का मन करता है और कि और अच्छे से अच्छा काम करके आप लोग के साथ शेयर करें, आप लोग को दिखाएं, आप लोग भी कुछ सीखें। तो इस तरीके से देखिए पूरी cutting हो चुकी है। बस केवल हम चेक कर रहे हैं, जहाँ जहाँ हमें एक्स्ट्रा दिख रहा है बस उसी को हम कट करके निकाल रहे हैं। तो ये है फाइनल लुक।
और मशरूम कट की जो वीडियो है वो लोग वो भी आप लोग देखिएगा।